असलाम अलेकुम दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे टेक्निकल अनालिसिस के सेशन नमबर 4 में आज के सेशन में मैं आपके लिए एक बहुत ही इंपोर्टेंट और पावरफुल जो है कैंडिस्टिक पैटन बताऊंगा अगर आपने हमारे पिछले टेक्निकल अनालिसिस के वीडियो नहीं देखे तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा आप वहाँ पर जाकर देखे वो तमाम प्रिवियोस देखेंगे और इसके बात इस वीडियो के देखेंगे तो और आप अच्छी तरीके से इस टॉपिक को समझ पाएंगे चलिए दोस्तो आज का सेशन हम स्टार्ट करते हैं और आज का जो पैटन है जैसे कि आपने थमनेल भी भी देखा कि मैं एक अम्रेला पकड़ कर था वह इसलिए क्योंकि आज का जो टॉपिक है इस टॉपिक का नाम ही है इस टॉपिक का सब्जिक का नाम ही है अम्रेला पैटन ना वट इस अन अम्रेला पैटन यह पैटन कब और किस तरह से यह फॉर्म होता है तो सबसे पहले याद रखिए दोस्तो अम्रेला पैटन बनने के लिए हमारे पास जो जरूरत वो ये होती है कि अम्रेला पैटन इस तरह का पैटन होता है जहां पर अगर आप देखेंगे यहां पर मैं आपको समझाऊंगा तो यह हमारा real body है है ना यह हमारा body of the umbrella है और यह इ अगर इसको आप x कहेंगे तो shadow size should be minimum 2x यानि जितना भी shadow उस particular element का हो उससे double आपको होना है minimum double आपको होना है उसका shadow और most of the time umbrella pattern जब form होता है अगर आप ऊपर देखेंगे there is no shadow यहां पर आप देख रहे हैं there is no shadow लेकिन मैंने आपको पहले rules में बताया है technical analysis में कि कहीं पर ऐस अभी हो सकता है we have to verify that कभी अगर awareness भी हो जाए तो भी आप इसको consider कर सकते हैं for example आपको यहां पर छोटा सा ऐसा अगर आपको shadow मिल जाए तो आप इसको ignore नहीं करेंगे हाँ इसको भी हम ले सकते हैं because the shadow is very small तो अगर अगर shadow थोड़ा सा ओपर आ भी रहा है तो कोई problem नहीं है क्योंकि this is fulfilling यह x है और यह 2x अगर इसका shadow value है इसका मतलब है कि यह umbrella pattern हमको consider करना पड़ेगा तो अब umbrella pattern में basically इसमें दो तरह के pattern होते हैं एक umbrella pattern को जो आज की session में हम discuss करेंगे उसका नाम होता है hammer उस pattern को हम कहते हैं hammer the first pattern of umbrella pattern को कहते हैं hammer यानि वो दिखेगा इसी तरह लेकिन वो किस direction में हैगा उसके base पर हम discuss करेंगे और second pattern को कहते हैं hanging man pattern अब आप देखिए कि hammer pattern यह कैसे form होता है इसके psychology की क्या है और इस पर हम किस सरा से trade ले सकते हैं ताकि हमको जादा से जादा इस pattern से हम swing में या trading वगरा में इसका फायदा हम उठा सकें तो सब से पहले इस topic को हम हम देखेंगे कि what is a hammer pattern यह कब form होता है इसके क्या-क्या जो है factors होते हैं तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम देखते हैं आज का जो pattern हमारा रहेगा वो होगा hammer pattern और याद रखिए hammer pattern को हम कहते हैं bullish pattern hammer pattern को हम कहते हैं bullish pattern तो यहाँ पर सब से पहले hammer pattern form होने के लिए आपको क्या factors की जरुवत होती है अब वो pattern कैसा रहेगा जैसे आपको मैंने पिछले slide में मैंने आपको बता दिया कि hammer pattern generally इस तरह से होगा आपको है कोई भी pattern आप देखेंगे तो hammer pattern generally इस तरह से रहेगा एक हतोड़े के तरह रहेगा ठीक है तो चलिए अब इस पाटन को हम समझते हैं और देखते हैं और देखेंगे कि इसका क्या लॉजिक है इसका क्या जो है इंपोर्टेंस है हमारे पाटन रिकिनिशिंट कॉंसेट में सबसे पहले hammer is considered hammer is considered only after a downtrend यहाँ पर याद रख लिजिए downtrend यानि अगर आपको trend down में जा रहा है उसकी बाद ही आपको जो trend hammer अगर वहाँ पर form होगा तो downtrend के बाद ही hammer को आप consider करेंगे कैसर हम uptrend में hammer को consider नहीं करेंगे अगर वो uptrend हो तो उसे hammer नहीं करतें इसके बाद का जो वीडियो आएगा उसमें आपको बताऊँगा उसका अलग pattern name है जो हमने भी discuss किया hanging man तो अभी हम focus करते हैं कि what is a hammer, hammer का क्या मतलब है और hammer color can be red और green चाहे hammer red में हो चाहे वो green में हो इससे कोई फरक नहीं पड़ेगा लेकिन hammer pattern का condition है the longer the bottom shadow the bullish the trend याने first thing तो आपको याद रख लीजिए कि hammer का form होता है इस तरह का body आ जाए और एक बड़ा सा bottom shadow उपर का shadow कर थोड़ा बहुत इतना एक छोटा एक 0.5% या छोटा सा percentage का अगर उपर shadow भी आया तो problem नहीं है लेकिन generally इसके उपर कोई shadow नहीं होता है सिर्फ इसका जो है body होता है और इसका जो है lower shadow अगर ये x हो तो मैंने आपको कहा कि minimum इसका shadow जो है वो 2x होना चाहिए अगर for example first कीजिए अगर आपको एक pattern ऐसे मिल रहा है कि यहाँ पर ये तो hammer है अजिम कीजिए ये x है लेकिन अब उसका जो form हो रहा है इस तरह form हो रहा है तो आप याद रखिए दोस्तो यहाँ पर क्यों की सिर्फ हमने x लिया है और ये भी x है तो ये hammer pattern नहीं कमपल सरी उसका जो length होगा shadow का इस body का double the length होना चाहिए तो अब यहाँ पर अब मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा कि actual में actual में जो हम hammer बनता है वो किस तरह से बनता है इसके पीछे psychology क्या है इसके पीछे logic क्या है और क्यों hammer is the bullish trend इस चीज़ को देखेंगे और किस तरह से आपको trade लेना है कब trade लेना है अगर आप risk लेने वाले person हो तो कैसे लेना है अगर आप ज़्यादा risk नहीं लेना चाहिए तो आपको कब trade लेना है इस चीज़ को हम देखेंगे सबसे पहले psychology आपको समझने चाहिए कि hammer कब बनता है hammer कब form होता है तो अब यहाँ पर एक मैंने sample के लिए एक downtrend लिया है दोस्तो अब यह downtrend आप देखें सबसे पहले यहाँ पर से price आप देख रहे है कि गिर रहा है तो यहाँ पर जब भी price गिर रहा है हम कहते है bears are in control bears यहाँ जो short sell करते हैं जो उसको base से ही रहते हैं नीचे जाने के बाद this are the bears right so bears are in control तो अब देखें यहाँ पर price नीचे जा रहा है नीचे जा रहा है नीचे जा रहा है एकदम नीचे जा रहा है price को जो है थोड़ा ओपर होनी की कोशिश किया है लेकिन फिर उसके बाद जो है नीचे आना शुरू हो गया है है ना तो अब यहाँ पर इसका मतलब यह है कि bears are trying to push the price यहाँ पर bulls थोड़ा बढ़ाना चारे bears फिर गिरा दिये bulls बढ़ा रहे है फिर bears ने गिरा दिया फिर यहाँ पर stabilize हुआ फिर नीचे गया फिर bulls बढ़ाने गया है फिर नीचे गया यह trend अभी तक form हुआ है है ना तो याद रखिए कि जब भी downward trend है मतलब bears are in full control यहने वो price को गिराते ही जा रहे है गिराते ही जा रहे है और profit यह वो puts के जरीए से या वो call बेच रहे है या वो share price को short कर रहे है whatever the way bears are making the profit अब hammer form होने का logic आप समझने की कोशिश कीजिए कि जब यहाँ पर बहुत ज़ादा downtrend हो रहा है down ही down जा रहा है price आप यहाँ पर इस चीज़ को देखिए दोस्तों यहाँ पर एक hammer form होआ है आपको देख रहे हैं यहाँ पर मैंने एक circle भी वहाँ पर लगा दिया है वहाँ आप देख सकते हैं कि एक hammer form हो रहा है है ना तो अब इस hammer का logic क्या है समझिए कि bull bears यहाँ पर full control में थे red, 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 red bulls full control में थे sorry bears यहाँ जो price को गिराते हैं उसके बाद bears ने क्या किया यहाँ पर इस candle जो form हो रहा है और आप देखें यहाँ पर उपर shadow हो मैंने आपको क्या कहा है कि wellness भी हो सकता है उपर अगर shadow हो तो भी आपको consider करना है तो यहाँ पर यह hammer किस सरा से बन रहा है देखिए सबसे पहले यहाँ पर price शुरू हुआ है एक price point पर शुरू हुआ है ठीक है तो यहाँ पर हमारा open price शुरू हो गया है अब यहाँ पर यह long body जो shadow है उसका मतलब क्या है बियर्स ने प्राइस को नीचे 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 बिलकुल ले गए हैं किसने बियर्स ने प्राइस को लीचे ले जाना शुरू कर दिया अब बुल्स हैफ कमें टो अक्शन अब बुल्स ने क्या कि भई आपने बहुत ज़्यादा प्राइस को नीशे कर दिया अब हमारी बारी हम उसको अब हम खरीदेंगे और हम प्राइस को पुश करेंगे तो अब बियर्स अगर फर एक्जांपल सुचिए यहां पर ओपें हुआ था अगर यहां पर क्लोज हो जाएगा अगर यह फार्म हो जाएगा तो यह तो हमरे नहीं बलके यह फार्म यह बनेगा हमारा जो है मारा बुल्स यहां पर हम इसको देखेंगे कि हम क्या कर रहे हैं ओके यहां तक हमारा ओपन होकर नीशे गया है प्राइस अब बुल्स खरीदना शुरू कर दिये हैं तो अब क्या करेंगे वो प्राइस को बढ़ाते बढ़ाते यहां पर ला लिए और और उन्होंने इसको बढ़ा दिया बढ़ाकर यहां पर यह एक्शली ग्रीन कैंडल रहेगा क्योंकि यह ओपन है और यह क्लोज है तो अब यहां पर देखिए दोस्तो इस कैंडल फॉर्म होने का मतलब यह है कि अब बेर्स ने जितना प्राइस गिराना चाहता है और गिरा लिया अब बुल्स कह रहे हैं कि बहुत जादा आपने बेश गया अब हमारी बार यह खरीदने की तो क्योंकि बेर्स ने नीचे लेके जाने की कोशिश की है और वो फेड हो चुका है और बुल्स अर नौ इन कंट्रोल अब देख रहे हैं जैसा बुल्स कंट्रोल में आ गए यहां पर अगर क्लोज हो जाए तो समझे कि हैमर फॉर्म हो चुका है यह डाउं ट्रेंट था और यह हैमर फॉर्म हो चुका है और एक बात आपको मैं समझाओ यह हैमर क्यों कहते हैं कभी आप याद देखिए अगर आपके पास हतोड़ा हो अब यह समझे हैमर है हैमर के ओपर जो हम लकड़ी के अंदर लगाते हैं आप देखिए उसको टाइट करने के लिए हम क्या करते हैं उसको नीचे इस तरह से मारते हैं तो आप जब भी देखिए नीचे जब मारेंगे ना तो वह वहाँ पर उपर से जो है नीचे आजाएगा और थोड़ा सा मजबूती आजाएगी यह common concept आपको पता है यह अगर हमने hammer आपने use किया है तो hammer को अब जब मारेंगे तो वह उपर से set होता है और tight होता है यानि hammer का मतलब यहाँ पर यह है कि लोग उस bears उस price को नीचे ले जाना चारेते तो अब hammer को हमने इसा ठोक दिया इसका मतलब यहाँ पर यह है कि जब hammer को हमने hit किया कि now the hammer is now become stronger और यह hammer क्या कह रहा है कि भाई bulls जो है अब market में entry ले चुके हैं अब bears को जो है खरीदने का बेश कर जो price गिराने का मौका नहीं देंगे तो यहाँ पर अगर आप risk taker है यानि अगर आप यह से जो है risk taker जाने आप ट्रेडिंग में भी रिस्क होता है बहुत जादा रिस्क होता है एक होता है risk averse एक होता है risk risk averse यानि रिस्क लेना ही नहीं चाहता है बंदा कम रिस्क एक हैना risky trader I want to take risk but I want more profit तो यह बंदा जो है इसी उसी दिन जिस दिन hammer farm हो रहा है ना उसी दिन 3.30 के बाद में या sorry 3.30 के बाद में या 3.15 या 3.20 को actually आप यहीं पर enter हो जाएंगे trade में यानि आपको फता चल गया कि hammer farm हो चुका है यहाँ पर आप trade ले लेंगे लेकिन यहाँ पर आपको ऐसे भी होते हैं जो risk नहीं लेना चाहते हैं तो वो क्या कर सकते हैं वो wait करेंगे उस दिन hammer farm हो गया अब वो देखेंगे next दिन आप देखिए next दिन क्या है यहाँ पर open price हुआ है और सीधा यह marabuzo बनाए आप देख लीजिए वो marabuzo candle है वो बता रहा है कि भाई bulls are now in control and they are keep buying and buying and buying you can see there is a marabuzo candle there तो यहाँ पर अगर आप risk averse है यहने risk कम लेना चाहते हैं तो next दिन आप देखिए यहाँ पर आप open करने के बाद 15 मिनिट में आप try market देखकर immediate entry ले लेंगे तो यह होता है दोस्तो hammer का power यह है कि price को bear से नीचे लाना चाहा लेकिन bulls ने एक hammer form कर दिया यानि bear से नीचे ले जाना चाहा है तो bulls ने उसको hammer उसको ओपर लेकर hammer का formation दे दिया है यहाँ पर bulls are now in full control in the stock so now buying शुरू हो गई है अब यहाँ पर important चीज यह है आपने entry तो ले लिया तो आप उसको exit कैसा करेंगे अगर आपको आपका अंदाज़ा गलत हो तो कैसे exit करेंगे तो याद रख लीजिए जब भी hammer form हो रहा है जब भी hammer form होआ है तो अगर मैंने यहाँ पर इसको खरीदा है तो मेरा जो stop loss होगा वो है low end of hammer यानि जो hammer का जो lowest value है वो मेरा stop loss होगा अब यह अगर for example सुचिए अगर example आपका hammer इस तरह से form होआ है तो ठीक है आप 2X है यह अगर फर्स कीजिए आपका hammer बहुत ज़्यादा बड़ा form होआ है यानि यह जो stop loss है बहुत धीप है यानि बहुत ज़्यादा दूर आपका stop loss है तो उतना ज़्यादा ब्लिस नहीं लेना चाहते है तो इस पॉइंट पर बास ट्रेडर्स यह कहते हैं कि इंशि ब्लादा रिस्क होना है हो रहा होगा तो अब यहां पर आप क्या कर सकते हैं ऐाराउंड 50 पर्सेंट आप जो है इसका वालीव आप ले सकते हैं जो center है वहाँ पर आप इसको는 stop loss यहाँ पर लगा देंगे या आप यहाँ पे stop loss जो है यहाँ पर भी आप रख सकते हैं यह और रख सकते हैं अगर यह प्रैस जहां पर आए तो इमेजिट आप एक्जिट हो जाएंगे इसका मतलब यह है कि दूसरे दिन अगर प्रैस खिरले करना पड़ेगा लेकिन बहुत जयादा होगा दोस्तों रत्थमा जादा को जो है आर्कक्त में रिटन उतना जादाा नहीं रहेगा। अप बेस्ट ऑप्शन यह लेक्रिय। है दोस्तों जितना जादा आपका time frame रहेगा उतना powerful signal आपको मिलेगा अगर आप weekly chart में देखे रहे हैं कि hammer form हो रहा है इसका मतलब यह बहुत ही powerful hammer होगा अगर आप 5 minute के level में आप देख रहे हैं तो वो बिल्कुल hammer करेगा तो उसके basis पर आप अपने stop loss को trial करेंगे अपने GTD order को जो बढ़ाते जाएंगे अगर for example अपने stop loss यहां रखा था नीचे तो for example मैं आपको एक simple logic बताता हूं कि सब्सक्राइब करते हैं अब for example यहां पर आपका price सा समझिए 110 पर आपने ले लिया और यहां पर है यह 100 और यहां पर इसका 2x बोले तो यहां पर समझिए 80 ओके something like that 80 है यहां पर यह price आपका 80 है यह नीचे का price है तो समझिए आपने 110 पर खरीद लिया और आपका stop loss आपने टखा 80 बहुत जादा हो रहा है तो समझिए for example अब यहां पर कहीं पर आपने 90 पर stop loss लगा दिया अब समझिए निक्स्तिदे शेख बढ़ रहा है ओके so it's get started going upward अब यह पहुंचा है 120 पर तो आप क्या करेंगे instead of your stop loss at 90 अब आप जो stop loss को 100 कर सकते हैं या 95 कर सकते हैं इस तरह से trial करना यानि जैसे जैसा आपका price बढ़ रहा है तो आप वही stop loss नहीं रखेंगे 5 points उपर कर लेंगे ताकि अगर वो sudden reversal भी हो तो आप जो है profit में ही रहेंगे क्योंकि आप जो profit आपको आ रहा है वहां पर से आप बेसिकल दोस्तो इसे कहते हैं hammer formation और बहुत ही powerful signal होता है आप day chart में देखिए या weekly chart में देखिए अगर hammer form हो रहा है तो बहुत ही powerful आपको signal रहेगा बहुत ही अच्छा result आएगा लेकिन याद रखिए GTT order आप stop loss भी रखिए ताकि अगर वो reverse हो चाए तो आप जादा आप नुकसा ना उठाए और आप जो positive side में ही जो है upper side में ही आप trade कर पाए तो यह है दोस्तो हमारा आज का इस session में मैंने short videos बना रहा हूँ आपके लिए एक एक pattern मैं discuss करूँगा तो इस pattern को हम कहते है hammer pattern उमीर है आपको यह समझ में आया है दोस्तो अगर आपको यह video अच्छा लगा और आपको concept समझ में आया तो इस video को like कीजिए और हमारे channel को subscribe कीज और next video में मैं आपके लिए pattern लाओंगा जिसका नाम है hanging man pattern इसी concept पे रहेगा लेकिन यह form होगा जब uptrend होगा तो इस time पर hanging man pattern form होगा यह उसका concept क्या है मैं अगले वीडियो में इसके बिलिए देखेंगे thank you very much